हेलो दोस्तों, सो आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में thechemistsclub. सो जैसा कि हमारा Electrochemistry की सीरीज़ चल रही है, सो आज मैं कोशिश करूँगी कि ये चैप्टर ख़त्म करा दूँ। दो टॉपिक्स रह गए हैं, एक concentration cells और टाइट्रेशंस का, तो ये मैं आज ख़त्म करा दूँगी। सो concentration cells की बात करते हैं, इस पे भी कई बार क्वेश्चन आ जाता है, मतलब ये तो आपको आना ही चाहिए। कई बार वो लोग क्या करते हैं कि कंसंट्रेशन सेल पूछ लेते हैं, reversible with respect to anode and reversible with respect to cathode, ऐसे करके कुछ कुछ क्वेश्चंस आते हैं, उनकी इक्वेशंस देते हैं और फिर वो पूरा प्रोसेस सॉल्व करवाते हैं और वो फाइनल एक इक्वेशन दे देते हैं, तो हमें देखना होता है कि कौन सी इक्वेशन सही है। तो ये आपको पता होना चाहिए। मैं ये नहीं बोलूँगी कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट एक चीज़ होती है ना कि लक की बात होती है, कभी ये चीज़ें आ जाती हैं एग्ज़ाम में अगर हमारा लक अच्छा होगा, या कहीं बार नहीं भी आती है। बट मैं ये कहूँगी कि आप लोगों को ये पढ़ लेना चाहिए। सिंस मैं आपको समझा रही हूँ तो मैं आपको पूरा हंड्रेड परसेंट दूँगी कि आपको अच्छे से समझ आए। एंड और एक बात मैं कहना चाहूँगी जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो ये चीज़ है कि मैंने नोटिस किया है कि बच्चे ना शुरुआत में वीडियो देखेंगे बट थोड़े टाइम बाद ना वो छोड़ देते हैं, वीडियो नहीं देखते। सो दोस्तों, मेरा कहने का मतलब ये है, आप चाहे तो किसी भी चैनल को फॉलो करिए, लेकिन अगर आप मेरे वीडियो को टाइम दे रहे हैं तो आप प्लीज़ उसे अच्छे से देखिएगा, क्योंकि पता है हम लोग दस चैनल देखते हैं, हम कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अगर आप मुझे फॉलो कर रहे हैं और आपको कुछ भी डाउट लग रहा है तो मैं आपसे हमेशा कहती हूँ कि आप मुझे बताओ। आप मुझे बताओगे नहीं तो तब तक मैं कैसे कुछ आपको हेल्प कर पाऊँगी, है ना। तो आपको बताना चाहिए मुझे, तो आप प्लीज़ ये देखिएगा अच्छे से, मैं पूरा अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी। Okay, so let's get started. Concentration cells क्या होते हैं? Concentration cells बेसिकली क्या है, ये हमारा एक Electrochemistry का पार्ट है, ठीक है। Electrochemistry में अभी तक हमने क्या पढ़ा, गैल्वेनिक सेल पढ़ा और क्या पढ़ा, इलेक्ट्रोलिसिस पढ़ा। ओके, सो गैल्वेनिक सेल के ही पार्ट में आता है concentration cell. Concentration cell हम क्यों बोलते हैं, क्योंकि ये जो सेल होते हैं यहाँ पर जो एनोड और कैथोड में मेटल जो भी सब्सटेंस इलेक्ट्रोड यूज़ होता है वो एक ही होता है, मतलब वो सेम होता है। मतलब अगर इधर कॉपर है तो इधर भी कॉपर होगा, अगर इधर सिल्वर है तो इधर भी सिल्वर होगा। एनोड और कैथोड में मेटल सेम यूज़ होता है, बट डिफरेंस कहाँ आता है कि उनके Electrolyte की कंसंट्रेशन में। मतलब अगर आपके सामने एक मैं, अ, आपके सामने एक कंसंट्रेशन सेल बना के दिखाती हूँ, ये देखिए, ये मैं आपके सामने एक कंसंट्रेशन सेल बना रही हूँ। ये मेरा हो गया इलेक्ट्रोड, ठीक है, और यहाँ पर भी मैं एक डब्बा बना देती हूँ। ये मेरा हो गया एनोड ये मेरा हो गया कैथोड, ठीक है, और यहाँ पर भी मैंने एक इलेक्ट्रोड बता बना दिया। अब जैसा कि मैंने आपको बोला है कि दोनों में मेटल सब्सटेंस एक रहेगा, तो मैं ये ले लेती हूँ कॉपर, और ये भी मेरा क्या हो जाएगा फिर कॉपर, है ना। तो अगर आपको कंसंट्रेशन सेल दिया है तो आपको देखते ही समझ आ जाएगा कि इसमें क्या होगा कि आपका जो, अ, मेटल होगा, रॉड होगा, वो दोनों सेम होने वाली है। तो वो कई बार क्या करेगा कि वो आपको क्वेश्चन में बोल देगा कि एनोड पे मैंने कॉपर यूज़ किया है, तो मतलब क्या है, कंसंट्रेशन सेल है तो एनोड पर अगर कॉपर है तो कैथोड पे भी ऑटोमेटिकली क्या होगा, कॉपर। और ये मैं बना देती हूँ एक सॉल्ट ब्रिज। सो ये आपका सॉल्ट ब्रिज हो गया। अब यहाँ पर इलेक्ट्रोलाइट भर देते हैं, ठीक है, यहाँ पर भी इलेक्ट्रोलाइट भर देते हैं। तो यहाँ पर कॉपर का मैंने इलेक्ट्रोलाइट लिया कॉपर सल्फेट, यहाँ पर कॉपर का इलेक्ट्रोलाइट लिया कॉपर सल्फेट, ठीक है। सो ये मैंने ले लिया। अब उसके बाद मुझे इन दोनों को कनेक्ट करना है वायर से, जिसमें मेरे को करंट का फ्लो दिखेगा। तो मैं यहाँ पर एक गैल्वेनोमीटर लगा देती हूँ या फिर वोल्टामीटर, जो भी आपको लगाना है आप उससे डिटेक्ट कर सकते हो। अब आप कहोगे कि ये कंसंट्रेशन सेल कैसे हुआ, यहाँ पर तो कॉपर सल्फेट कॉपर सल्फेट है, मैंने कंसंट्रेशन तो मेंशन नहीं करी। तो बच्चों देखो यहाँ पर डिफरेंस क्या होगा ना कि यहाँ पर इस कॉपर सल्फेट की कंसंट्रेशन मैं सी टू ले रही हूँ और इस कॉपर सल्फेट की कंसंट्रेशन को मैं सी वन ले रही हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे कंसंट्रेशन अलग हो गई। अब अगर मैं यहाँ पर ई नॉट सेल की बात करूँ कि ई नॉट सेल क्या होगा इसका मेरा, तो मैंने क्या बताया था, जो मेरा अपना फॉर्मूला था वो था E naught anode which is oxidation potential plus E naught cathode which is reduction potential। तो अगर मैं यहाँ पर ई नॉट एनोड लूँगी तो इसका ऑक्सीडेशन पोटेंशियल समझ लो प्लस ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर है, तो इसका रिडक्शन पोटेंशियल क्या होगा, बस साइन चेंज कर दो माइनस ज़ीरो पॉइंट थ्री फोर, तो ये क्या हो जाएगा ज़ीरो। तो आपका E naught cell concentration cell में हमेशा ज़ीरो होता है। तो आप ये पॉइंट्स नोट कर लिएगा कि इन कंसंट्रेशन सेल्स, आप साथ साथ नोट्स बनाते चलिएगा, okay. So in concentration cells E naught cell is zero, ठीक है। सो आपका ये पॉइंट तैयार हो चुका है। अब जो हमने सेल बनाया था उसके हम एनोड और कैथोड रिएक्शन लिखेंगे। सो देखो एनोड पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन, ऑक्सीडेशन होगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने ऑक्सीडेशन पोटेंशियल लिखा है, ये आपको बता रहा है कि यहाँ पर ऑक्सीडेशन होगा। तो ऑक्सीडेशन का मतलब है लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन, तो कॉपर सॉलिड से किस में जाएगा, कॉपर इलेक्ट्रोलाइट में विच इज़ लिक्विड, और plus two electron, okay. And cathode पर क्या होगा, कैथोड पर आपका होगा रिडक्शन, सो, यहाँ पर क्या होगा, copper plus two plus two electron, ये मेरे को क्या देगा, कॉपर सॉलिड, ठीक है। सो अब आपको क्या करना है, एक चीज़ आपको जो यहाँ पर बहुत अच्छे से ध्यान में रखते हुए चलना है, जब भी इसके क्वेश्चंस आएंगे उसमें आपको क्या देखना है कि देखिए कॉपर सॉलिड कॉपर सॉलिड ये तो आपके फाइनल रिएक्शन में कट हो जाएगा, टू इलेक्ट्रॉन्स टू इलेक्ट्रॉन्स ये भी आपके फाइनल रिएक्शन में कट हो जाएगा। आप सोचोगे कि ये भी कट हो जाएगा तो बचा क्या हमारे पास, तो कुछ बचा ही नहीं, बट नहीं, यहाँ पर जब कॉपर प्लस टू एनोड में जब कॉपर प्लस टू अपने सोल्यूशन में जाएगा तो उस सोल्यूशन की CONCENTRATION क्या थी, सी वन थी, ओके। और कैथोड पर जो ELECTROLYTE में सी यू प्लस टू है उसकी CONCENTRATION क्या है, सी टू, जो हमें ब्रैकेट में मेंशन करनी है। तो अगर इन दोनों इलेक्ट्रोलाइट्स की CONCENTRATION अलग है तो ये कैंसिल नहीं हो सकते। तो यहाँ पर क्या आएगा आपका, कॉपर प्लस टू जिसकी CONCENTRATION सी टू है is going to be copper plus two जिसकी CONCENTRATION सी वन है। सो अब हमें नर्न्स्ट इक्वेशन लगानी है, ठीक है। नर्न्स्ट इक्वेशन आपका क्या होगा, नर्न्स्ट इक्वेशन हमें पता है E cell is equals to E naught cell minus zero point zero five nine one upon में एन लॉग ऑफ प्रोडक्ट अपॉन में रिएक्टेंट, ठीक है ना। सो अब देखिए, अब आपको पता है ई नॉट सेल तो आपका ज़ीरो है, तो आपका ई सेल क्या बन जाएगा, ई सेल आपका क्या बनेगा, minus zero point zero five nine one upon में एन क्या है, यहाँ पे टू इलेक्ट्रॉन्स का चेंज है, लॉग ऑफ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट पे क्या है आपका कॉपर प्लस टू जिसकी concentration C one, C one है, तो मैं यहाँ पर सिर्फ सी वन लिखती हूँ, ओके। सो और आर रिएक्टेंट में आपका क्या है, कॉपर प्लस टू जिसकी CONCENTRATION सी टू है, तो मैं यहाँ पर लिखूंगी सी टू। सो ये आपकी फाइनल नर्न्स्ट इक्वेशन बन चुकी है, ठीक है। अब आप सोच रहे हो कि इस पर क्वेश्चन कैसे आएगा, तो देखिए दोस्तों इस पर क्वेश्चन कैसे आ सकता है। हो सकता है वो आपसे ये वाले इक्वेशन निकलवा ले, ठीक है, और हो सकता है वो आपसे पूछे कि ये जो आपका सेल है ये स्पॉन्टेनियस कब होगा और कब नहीं होगा, ओके। सो स्पॉन्टेनिटी के लिए मैं आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ। स्पॉन्टेनिटी के लिए बेसिकली क्या होता है, हमारा delta G should be negative. Delta G हमारा क्या होता है, माइनस एन एफ ई। तो ई आपका यहाँ पर क्या होना चाहिए, पॉजिटिव, तभी तो ये नेगेटिव होगा, ओ, ओके। मतलब डेल्टा जी आपका नेगेटिव कब होगा, जब आपका ई पॉजिटिव होगा। अगर ई भी नेगेटिव हो जाएगा तो नेगेटिव इंटू नेगेटिव क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, एंड रिएक्शन हमारी नॉन स्पॉन्टेनियस हो जाएगी। सो अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये क्या है, log of C one upon में सी टू। तो देखिए अगर आपका ये जो रेशियो है ये आपका लेस देन वन होगा, ठीक है, लेस देन वन अगर ये रेशियो होगा तो ये क्या होगा आपका पूरा वैल्यू ये क्या होगी आपकी, नेगेटिव होगी, है ना। जब ये वैल्यू पूरी नेगेटिव होगी तो नेगेटिव इंटू नेगेटिव ये क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, तो ई सेल आपका पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है।
तो आपकी ये वैल्यू लेस देन वन कब होगी? C one by C two should be less than one. Okay, so C one by C two less than one मतलब इसका मतलब क्या है, C one is less than C two, मतलब आपकी Concentration जो है Electrolyte की वो कैथोड पर ज़्यादा होनी चाहिए कंपेयर टू एनोड, क्योंकि उसी टाइम पर हमारा क्या होगा, जो सी टू होगा वो हमारा ज़्यादा होगा सी वन से। तो इससे हमारा क्या होगा कि जो पूरा जो ई सेल होगा वो हमारा क्या होगा, पॉजिटिव होगा, और डेल्टा जी क्या होगा मेरा, नेगेटिव होगा। ठीक है, सो ये आपको मैंने एक तरीका बताया बताने का कि कब हम नेगेटिव पॉजिटिव बता सकते हैं और कब हम स्पॉन्टेनिटी बता सकते हैं रिएक्शन की। ये तो एक बहुत ही बेसिक सा एग्जाम्पल था। सो सो दोस्तों, जैसा कि आप सामने देख पा रहे हो, मैंने आपके एक बहुत ही प्यारा सा एक फ्लो चार्ट बनाया है आपको बताने के लिए कि कितने तरीके के Concentration Cells होते हैं। सो देखिए, दो तरीके के हमारे पास Concentration Cells होते हैं। एक तो होता है इलेक्ट्रोड Concentration Cell और एक होता है Electrolyte Concentration Cell। आपके लिए सबसे शुभ समाचार इस समय क्या है कि जो इलेक्ट्रोड Concentration Cells हैं उसका एग्जाम्पल सिर्फ हमारा क्या होता है, gas ion half cell. Gas ion क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रोड Concentration Cells का मतलब क्या है कि यहाँ पर जो चेंज इन Concentration होगा वो एट इलेक्ट्रोड होगा, मतलब इलेक्ट्रोड की Concentration चेंज होगी। अगर आपका मेटल इलेक्ट्रोड है तो इलेक्ट्रोड मेटल की हम Concentration चेंज नहीं कर सकते, वो सॉलिड है। हम लिक्विड और गैस की Concentration को तो फिर भी वैरी कर सकते हैं, है कि नहीं? तो इसीलिए इसका सिर्फ हमारा गैस आयन हाफ सेल हमारा एक एग्जाम्पल होता है, क्योंकि जो गैस का इवोल्यूशन है वो किस पर डिपेंड करेगा कि उसके Electrolyte में कितने एच प्लस आयंस प्रेजेंट है। तो H प्लस आयंस जितने ज़्यादा होंगे उतना ज़्यादा Concentration होगी गैस की जो वहाँ से इवैक्यूएट होगी। <clears throat> सिमिलरली जो Electrolyte Concentration Cells हैं इनका मतलब ये है कि change in concentration of change in concentration of Electrolyte, ठीक है, Electrolyte की Concentration बदलेगी। तो इसमें भी दो प्रकार आते हैं, एक तो cell concentration cells without transference. Without transference का मतलब है कि हमने जो उनके पैसिव आयंस हैं उनका बेसिकली हमने उनका ट्रांसफेरेंस इंक्लूड नहीं किया है, उनकी Concentration इंक्लूड नहीं करी है। पैसिव आयंस कौन से होते हैं, जैसे H प्लस मेरा गैस आयन हाफ सेल है तो उसका पैसिव आयन क्या है, सी एल माइनस है। Similarly A G N O three अगर मेरे पास Electrolyte है तो ए जी तो मेरा जो होगा एक्टिव आयन होगा, एन ओ थ्री क्या होगा, पैसिव आयन। तो इस वजह से हम लोग क्या बोलते हैं, विदाउट ट्रांसफेरेंस। विदाउट ट्रांसफेरेंस मतलब जो मेरे पैसिव आयंस हैं मैंने उनकी माइग्रेशन को इंक्लूड नहीं किया है। या फिर हम बोलते हैं विदाउट लिक्विड जंक्शन पोटेंशियल। अभी आप सोच रहे होंगे लिक्विड जंक्शन पोटेंशियल क्या है, ये तो हमें पता नहीं है। सो आप बिल्कुल चिंता मत करिए, ये मैं अभी थोड़ी देर में आपको समझाऊँगी। बस आप अभी के लिए याद रखिए कि Concentration Cells without transference को हम बोलते हैं concentration cells without liquid junction potential, जिसको मैं बोलूँगी एल जे पी।
And similarly concentration cells जिसमें ट्रांसफरेंस हो रहा है, मतलब जिसमें मैंने ट्रांसफरेंस इंक्लूड किया है पैसिव आयंस का, और हम बोल सकते हैं concentration cells with L J P, ठीक है। सो ये आपका क्या हो गया, types of concentration cells. So सबसे पहला हम टाइप अपना देखेंगे जो होगा इलेक्ट्रोड कंसंट्रेशन का, इलेक्ट्रोड concentration cells. सिंस मैंने आपको क्या बताया है कि इसका सिर्फ एक ही एग्जाम्पल है, तो वो हम यहाँ पर अच्छे से डिस्कस कर लेते हैं। अब सब दोस्तों आपके सामने एक मैंने कंसंट्रेशन सेल बनाया है which is different in concentration at the electrode. So अब देखिए ये आपके सामने क्या है, ये एक गैस आयन हाफ सेल है, ये भी एक गैस आयन हाफ सेल है, उनको मैंने कनेक्ट कर रखा है एंड यहाँ पर एक सॉल्ट ब्रिज भी होगा। सो, यहाँ पर मेरा क्या है, एक यहाँ पे इलेक्ट्रोड है, यहाँ पर भी एक इलेक्ट्रोड है जो है प्लैटिनम का, और इस पर हाइड्रोजन गैस एब्जॉर्ब हो रही है जो मेरी यहाँ से इवॉल्व हो रही होगी, ठीक है। सो यहाँ पर जो एच टू की कंसंट्रेशन है, अब सिंस एच टू गैस है तो यहाँ पर कंसंट्रेशन की जगह हम क्या यूज़ करेंगे, प्रेशर। तो इसका मैंने प्रेशर ले लिया पी वन, और यहाँ पर जो एच टू है उसका मैंने प्रेशर ले लिया पी टू, ठीक है। और यहाँ पर अब मेरे को क्या करना है, मेरे को एक ही जगह कंसंट्रेशन मैं चेंज कर सकती हूँ। तो यहाँ पर कहाँ मैंने चेंज करी है, इलेक्ट्रोड पे। इलेक्ट्रोड पर अगर कंसंट्रेशन मैंने चेंज करी है तो इलेक्ट्रोलाइट की कंसंट्रेशन सेम रहेगी। तो यहाँ पर जो एच सी एल है वो भी सी कंसंट्रेशन का है, और यहाँ पर भी जो एच सी एल है वो भी सी कंसंट्रेशन का है। आपको आई होप ये समझ आया होगा, क्योंकि अगर आपको ये डायग्राम समझ नहीं आएगा तब तक हम इसकी इक्वेशन पे नहीं जा पाएंगे। तो एक बार फिर मैं आपको समझा देती हूँ जल्दी से कि ये आपका क्या है, एक प्लैटिनम वायर है जिस पर हाइड्रोजन गैस एब्जॉर्ब हुई है, उसका प्रेशर पी वन है, और यहाँ पर जो हाइड्रोजन है उसका प्रेशर पी टू है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर जो मेरे इलेक्ट्रोलाइट्स हैं उनकी कंसंट्रेशन मैंने सिर्फ सी रखी है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ मेरी इलेक्ट्रोड पे कंसंट्रेशन चेंज होगी, इलेक्ट्रोलाइट पर नहीं होगी। इलेक्ट्रोलाइट पे हम लोग अभी आगे एग्जाम्पल्स देखेंगे। सो, दोस्तों अब इसके रिएक्शंस की बात करते हैं। एनोड पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन, ठीक है। सो ऑक्सीडेशन किसका होगा आपका, एच टू का, जो आपकी हाइड्रोजन गैस है। हाइड्रोजन गैस क्या करेगी, आपके इलेक्ट्रॉन्स को लूज करेगी और किस में कन्वर्ट हो जाएगी, एच प्लस पे। एच प्लस की कंसंट्रेशन क्या है, सी, और ये कितना इलेक्ट्रॉन देगी हमें, एक। और यहाँ पर मैं क्या करूँगी, अगर एक के लिए लिख रही हूँ तो हाफ कर दूँगी। अब इस हाइड्रोजन की मेरी कंसंट्रेशन क्या थी, पी वन थी, क्योंकि देखो concentration cells में आपको ये ब्रैकेट में कंसंट्रेशन लिखना बहुत ज़रूरी है। अगर आप कहीं पर भी किसी की भी कंसंट्रेशन मिक्स कर दोगे तो आप पक्का कंफ्यूज हो जाओगे और आप गलतियां कर दोगे। तो आप प्लीज़, मैं जैसे आपको करा रही हूँ आप प्लीज़ वैसे चलिएगा, आप कभी मिस्टेक नहीं करोगे, ठीक है। सो अब नेक्स्ट आती है आपका रिडक्शन। यहाँ पर कैथोड पर हमारा क्या होगा, रिडक्शन। तो H प्लस क्या होगा, इसकी कंसंट्रेशन C है, ये मेरा एक इलेक्ट्रॉन खा के क्या बनाएगा, हाफ ऑफ एच टू, और इसकी कंसंट्रेशन क्या हो जाएगी, पी टू। सो अब देखिए मैं इसकी फाइनल इक्वेशन लिखती हूँ।
ये तो मेरा कैंसिल हो जाएगा क्योंकि यहाँ पर भी सी है, यहाँ पर भी सी है, दोनों तरफ सी कंसंट्रेशन है, और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन ये भी कैंसिल हो गया, तो बचा क्या, half of H two which is P one is equals to half of H two which is P two. So अब बात आती है नर्न्स्ट इक्वेशन की। सो नर्न्स्ट इक्वेशन जब मैं लिखूंगी, सो नर्न्स्ट इक्वेशन में हम लोग क्या लिखेंगे, E cell which is minus zero point zero five nine one upon में एन, ठीक है, एन क्या है मेरे नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, और लॉग ऑफ प्रोडक्ट अपॉन में रिएक्टेंट। सो दोस्तों देखो, मैंने यहाँ पे ई नॉट सेल नहीं लिखा क्योंकि आप जानते हो वो ज़ीरो होता है, तो मैंने इस डायरेक्ट लिखा है। सो ई सेल क्या हो जाएगा आपका minus zero point zero five nine one, और एन की वैल्यू क्या है यहाँ पर वन, क्योंकि वन इलेक्ट्रॉन चेंज है। ओके, सो अब आपका लॉग में क्या होगा, लॉग में होगा प्रोडक्ट, प्रोडक्ट आपका क्या है ये, तो इसको मैं लिख सकती हूँ पी टू, पी टू की पावर में क्या आएगी इसकी स्टोशियोमेट्री विच इज़ हाफ, और यहाँ पर क्या होगा H two, H sorry H P one, क्योंकि प्रेशर ले रहे हैं ना, प्रेशर कंसंट्रेशन है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हाफ। तो अब आप इसको अगर थोड़ा चेंज करके लिखोगे तो ये इस प्रकार से बन जाएगा minus zero point zero five nine one log of P two upon में पी वन होल की पावर में हाफ। तो अब हमें पता है कि लॉग ऑफ एक्स की पावर में वाई जो होगा वो लॉग ऑफ एक्स की पावर में वाई क्या होता है, वाई लॉग एक्स। तो ये क्या आ जाएगा, बाहर आ जाएगा मल्टीप्लिकेशन में, तो ये क्या बन जाएगा आपका minus zero point zero five nine one divided by two log of P two by P one. तो अब मुझे ये क्वांटिटी को पॉजिटिव करना है क्योंकि मुझे ई सेल क्या चाहिए, positive, to be reaction to be spontaneous. तो मेरा क्या होना चाहिए, पी वन ज़्यादा होना चाहिए पी टू से, तो P one should be greater than P two, तभी मेरा ये जो पूरा रेशियो होगा ये क्या होगा, लेस देन वन होगा। लेस देन वन होगा तो लॉग लेस देन वन का नेगेटिव होता है, नेगेटिव इंटू नेगेटिव पॉजिटिव, ठीक है। सो ये आपका क्या होना चाहिए, P one should be greater than P two, फिर आपका डेल्टा जी क्या होगा, negative and reaction will be spontaneous. इसका मतलब क्या है कि जो आपका प्रेशर एट एनोड है, एनोड पर जो हाइड्रोजन का प्रेशर है वो ज़्यादा होना चाहिए, तभी ये रिएक्शन स्पॉन्टेनियस होगी, नहीं तो नहीं होगी। क्योंकि हमें किसी भी रिएक्शन की स्पॉन्टेनिटी बताने के लिए कुछ तो एक पैरामीटर चाहिए होता है, तो इसीलिए हम लोग ये प्रोसेसेस को कैलकुलेट करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं, ताकि हमें पता चल सके कि अगर हमारे रिएक्शन को हमें फिजिबल बनाना है तो हम कैसे बना सकते हैं। तो इससे हमें आराम से पता चल गया। दोस्तों ये वीडियो मेरी ज़्यादा लंबी हो गई है, इसलिए मैं आपको जो E M F with junction potential है ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। ये वीडियो में मैंने आपको बस इलेक्ट्रोड concentration cells को इंट्रोड्यूस करवाया और इसके एग्जांपल्स बताए कि आपको किस तरीके से किस अप्रोच के साथ सॉल्व करना है और concentration cells क्या होते हैं वो आपको मैंने बताया, नर्न्स्ट इक्वेशन हम कैसे उसकी निकालते हैं concentration cells की ये मैंने आपको बताया, और एग्जाम में किस पैटर्न के क्वेश्चन आ सकते हैं ये मैंने आपको बताया। सो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और ऐसे ही प्यार अपना देते रहिए एंड अपना ख्याल रखिए। Bye bye.